नमस्कार, आप देख रहे हैं VK News और मैं हूं आपके साथ मयंक गौड़। तो 17 दिनों के कठिन परिश्रम और 418 दिनों की कड़ी मशक्कत के बाद चट्टान का सीना चीर कर 41 मजदूर जो है वो बाहर आ चुके हैं। इसी के साथ साथ में उनको जो फर्स्ट एड है वो दिया जा रहा है और जो तमाम तरीके की जो सुविधाएं हैं जिस पर कि सबसे पहले प्रोसीड होना था, जैसे कि उनको अस्पताल में भर्ती कराना, परिजनों से मिलना, खुशी का जो क्षण है वो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, जिस तरीके से वो मिल रहे हैं, खुश हो रहे हैं। प्रदेश के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी उनके साथ में मिल रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं और साथ ही साथ में उनकी जो पीठ थपथपा रहे हैं और साथ ही साथ उनकी जो धैर्य है, उनका जो कठिन परिश्रम है उसको उन्होंने सलाम करते हुए उन्होंने पोस्ट भी किया था। लेकिन इस मामले में वो खुद भी जाकर के वहां पर मिले थे और इसको लेकर के उनका पूरे की पूरी नजर जो है इस पर, वो जब से ये सुरंग हादसा हुआ है तब से वो बनाए हुए थे। हालांकि केंद्र सरकार ने भी इस मामले में अपनी पैनी नजर बनाए हुए थे, वो हर संभव मदद दी जा रही थी इस मामले में, चाहे वो अमित शाह हो, चाहे वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो, चाहे वो फिर अन्य केंद्रीय मंत्री हो, सबकी नजर इस मामले पर थी, क्योंकि क्योंकि इकतालीस मजदूरों का सुरंग में फंसना और लगातार वो अगर मशीन का खराब होना, तमाम जो दिक्कतें हैं वो आना और ऐसे में मुश्किलें बढ़ा रहा था, साथ ही साथ चिंता भी बढ़ा रहा था। लेकिन अब इस मामले में प्रधानमंत्री मोदी स्वयं भावुक हुए हैं। जी हां, प्रधानमंत्री मोदी भावुक हुए हैं और भावुक करते हुए, भावुक होते हुए उन्होंने एक बयान दिया है। क्या है वो बयान, वो आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले ये जो स्क्रीन पर आप जो तस्वीरें हैं वो आप तस्वीरें देखिए कि किस प्रकार से आ, मजदूर जो है वो अब अंततः बाहर आ चुके हैं। धीरे धीरे करके एक एक करके उन्हें बाहर निकाला जा रहा है। इससे पहले आ, जो सुरंग के अंदर जो पाइप डाल करके टेस्टिंग भी की जा रही थी, एनडीआरएफ एसडीआरएफ के जो रेस्क्यू जो टीम है उनको उनको डालकर जो है वो निकाला जा रहा था, ताकि जिस तरीके से जो भी कुछ दिक्कतें हैं वो ऐन मौके पर ना आए और और भी कोई ज्यादा कोई समस्या है तो वो समस्या वो समस्या जो होने वाली है उसकी भी संभावना बिल्कुल भी बिल्कुल खत्म हो जाए, जीरो हो जाए। तो उसको लेकर के भी ये तैयारियां चल रही थी और अब जो परिश्रम है वो काम आया है। रेस्क्यू ऑपरेशन जो चल रहा था, युद्ध स्तर पर चल रहा था, रेस्क्यू अधिकारी जो वहां पर मौजूद थे उनके परिश्रम और साथ ही साथ जो इकतालीस मजदूरों का जो धैर्य है, उनका जो साहस है, उनकी बदौलत भी ये अब फाइनली माफ कीजिएगा अंततः वो बाहर आ चुके हैं। अब प्रधानमंत्री मोदी इस पर भावुक हुए, क्या कुछ कहा उन्होंने हम आपको बताते हैं। उन्होंने एक बयान जरूर दिया है और बयान में उन्होंने भावुक होने वाली कुछ बात कही और साथ ही साथ उनके जज्बे को, उनके साहस को सलाम करते हुए लिखा, उत्तरकाशी में हमारे श्रमिक भाइयों के रेस्क्यू ऑपरेशन की सफलता हर किसी को भावुक कर देने वाली है। टनल में जो साथी फंसे हुए थे उनसे मैं कहना चाहता हूं कि आपका साहस और धैर्य हर किसी को प्रेरित कर रहा है। मैं आप सभी की कुशलता और उत्तम स्वास्थ्य की कामना करता हूं। यह अत्यंत संतोष की बात है कि लंबे इंतजार के बाद अब हमारे ये साथी अपने प्रियजनों से मिलेंगे। इन सभी के परिजनों ने भी इस चुनौतीपूर्ण समय में जिस संयम और साहस का परिचय दिया है, उसकी जितनी भी सराहना की जाए वो कम है। मैं इस बचाव अभियान से जुड़े सभी लोगों के जज्बे को भी सलाम करता हूं। उनकी बहादुरी और संकल्प शक्ति ने हमारे श्रमिक भाइयों को नया जीवन दिया है। इस मिशन में शामिल हर किसी ने मानवता और टीम वर्क की एक अद्भुत मिसाल कायम की है। तो जाहिर तौर पर टीम वर्क तो दिखा है, क्योंकि जिस तरीके से अंदर जो है वो उनका साहस था, वो बार बार उनका धैर्य जवाब दे रहा था, लेकिन बताया भी गया कि उनकी तबीयत भी खराब हो रही है, लेकिन सकुशल वो रहे इन सत्रह दिनों के अंतराल में। और इसके साथ साथ में जिस टीम वर्क के साथ में, चाहे वो भारतीय सेना हो, बीआरओ हो, एनडीआरएफ हो, एसडीआरएफ हो, और जो तमाम रेस्क्यू ऑपरेशन हैं, तमाम जो रेस्क्यू कर रहे थे वहां पर अधिकारी, रेस्क्यू करने वाली जो टीम थी वो रेस्क्यू कर रहे थे, तो उनका जाहिर तौर पर टीम वर्क एक बहुत बेहतरीन था, इसी वजह से वो निकाले जा सके हैं। हालांकि इस मामले को लेकर के भी कई खबरें आ रही थी कि कुछ भी हो सकता है, कुदरत का कहर बरस सक, सकता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। वो लोग सकुशल वापस आ गए। तो ये था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भावुक कर देने वाला भावुक कर देने वाला उन्होंने एक बयान दिया था जो कि हमने आपको बताया। और फिलहाल रेस्क्यू पूरा हो चुका है, वो लोग निकाले जा चुके हैं। आगे क्या कुछ होगा वो हम आपको बताएंगे, लेकिन अब उनको प्राथमिक उपचार के साथ साथ में उन, उनको जो भी वादे किए गए थे और साथ ही साथ जो भी उनकी उनको ज़रूरत है वो ज़रूरत उनको मुहैया करवाई जाएगी। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए VK News. नमस्कार।
VK News Uttar Pradesh Uttarakhand, सच का सारथी।